नमस्कार जोहार इस वक्त हम खुटी जिला के कछेरी मैदान में मौझूद हैं और आप सबों को मैं बता दूँ कि 15 दिसंबर को यहाँ पर जारखन के मुख्यमंत्री स्रिहमंत सोरेंजी यहाँ पर आ रहे हैं और अपने बातों से खुटी वासियों को संबोधित करेंगे है इससे देख से प्रतित हो रहा है कि यहां पर खुटी ही नहीं और जगह से भी लोग यहाँ पर आएंगे और ज़र्खंड के मुख्यमंत्री हमंत् जोरें-जी का बात सुनने के लिए यहां पर आएंगे आप कहा से हैं विहार से आप जारखंड यानि कि खुटी क्या करना है खुटी काम खरने आये हैं अब लोग कब शुरू किये हैं इतना बड़ा टेंट खड़ा करने के लिए एट टेंट आज के तिन दिन पहले से चलू है यह कब तक कंप्लिट हो जाएगा नियुकित को खड़ा करने के लिए लगभग आए होंगे शक्रिश देविए इस पहले आप लोग और कहां कहां काम करने कर गया होंगे यह बहुत जगह हैं गुरूला गया है गड़वा गया मैंने हर जिला में जाता हैं आप लोको यहां पर खुटी हाकर कैसा लग रहा तो लेखे यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर जो जोम Sudan गाडी के मदद से यहां पर इतना बड़ा विशाल टेंट खड़ा कर दिया जा रहा है यह त कव die यहां आगर चारों से देखिएगा तो अभी सरी जैराया गिया है इसे लेकर पुर्द पर यह त्यारी की जा रही है साफ सफाई का भी विशेस ध्यान दिया जा रहा है यहां पर सुबह खुटी जिला के डिसी महोदय ने भी यहां पर आके यहां का जैजा लिये उनका भी विचार हो रहा है कि जितना जल्द से जल्द यह काम पूर्ण हो जाए और बहुत ही अच्छा से यह प्रोग्राम बिते कछेरी मैदान के 20 सेंटर में ही अभी मैं मौझूद हूँ और यहां पर देख के ऐसे अंदाजा लगाया जा रहा है कि यहां पर काफी लोग मौझूद रहेंगे फुटी के तो लोग आएंगे ही लकिन इसके अलावा अन्या जगा से भी लोग यहां पर आएंगे और मुख्या मंतरी का बात सुने के लिए आ सकते हैं इस तरह की संभौना लग रही है विडियो के माध्यम से अगर आप लोग देखेगा तो जिस तरह से यहां पर काम करने वाले लोग जिस तरह से आये हैं वह लोकल तो नहीं भीहार के लोग आए हैं वह काफ से पहले कंप्लिट करने का प्रयास कर रहे हैं आज का खबर मैंने आप सबों को इसलिए बताया कि जो 15 दिसंबर को राजय के मुख्यमंत्रियां पर आने वाले हैं तो इसी को लेकर आज मैं खबर बताया हलां कि 15 तारी को आएंगे और क्या कुछ यहां पर संबोधित आने का प्रयास करूंगा तो चलिए आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे तब तक के लिए धन्याबाद जोहार जारखंड जय जारखंड